IGNOU January 2023 Session में एडमिशन लेने वाले छात्रों का यह कमेंट आ रहा था या प्रश्न आ रहा था कि सर जनवरी 2023 सेशन में हमारा एडमिशन हुआ है, इसके बाद कोई भी अपडेट इग्नू के तरफ से नहीं मिल पा रहा है, कोई भी सूचना नहीं मिल पा रहा है कि हमें आगे क्या करना है, कब क्या करना है। मैंने इस पर पहले भी वीडियो बनाया था, जो भी छात्र IGNOU January 2023 Session में अपना एडमिशन लिए थे, चाहे यूजी कोर्स हो, पीजी हो, डिप्लोमा हो, सर्टिफिकेट हो, सेमेस्टर हो, ईयरली हो, सब कुछ मैंने असाइनमेंट हो, एग्जाम के बारे में बताया। हो सकता है बहुत सारे छात्र हमारे चैनल से नए जुड़ रहे हैं या हो सकता है बहुत सारे छात्र हमारा वो वीडियो प्लेलिस्ट में जाके नहीं देखे हैं, तो उन्हीं कारणों से छात्रों का प्रश्न आ रहा था। तो चलिए मैं जितने भी आपके मन में प्रश्न है सभी का समाधान कर दे रहा हूँ। वीडियो प्रारंभ करने से पहले बता दूँ कि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कभी मैं इग्नू संबंधित कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। देखिए, छात्रों का प्रश्न था कि असाइनमेंट को लेकर। देखिए, जब आप इग्नू असाइनमेंट के बारे में जानना चाहते हैं या जानते हैं या नहीं जानते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि जनवरी 2023 सेशन का असाइनमेंट का जो क्वेश्चन पेपर है वो आ गया है। कैसे आ गया है? क्योंकि जुलाई 2022 सेशन और जनवरी 2023 सेशन दोनों का जो क्वेश्चन पेपर है वो एक ही है। क्योंकि जब आप इग्नू के वेबसाइट पे जाएंगे, अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप जाके डाउनलोड करेंगे कोई भी सब्जेक्ट मास्टर डिप्लोमा सर्टिफिकेट, तो आप देखेंगे कि उस पर लिखा रहेगा जुलाई 2022 सेशन और जनवरी 2023 सेशन के छात्रों के लिए। तो आप समझ जाएंगे कि ये दोनों सेशन के छात्रों के लिए है। जनवरी 2023 सेशन के छात्रों के लिए अलग से क्वेश्चन पेपर नहीं आता है, जो भी आएगा उस पर दोनों सेशन लिखा रहेगा, जुलाई 2022 और जनवरी 2023। तो आप समझ गए होंगे कि क्वेश्चन पेपर तो आ गया है, बस आपको बनाना है। जमा कब तक करना है? जमा आपको 30 सितंबर 2023 तक अपने अध्ययन केंद्र के संयोजक के पास आपको जमा करना है, या फिर उस स्टडी सेंटर का एड्रेस निकाल के आप पोस्ट स्पीड से भी भेज सकते हैं। जो भी असाइनमेंट का क्राइटेरिया होता है सब कुछ अपनाकर असाइनमेंट कैसे बनाया जाता है इसका भी वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। जब आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे या मान लीजिए कुछ छात्र वीडियो देख रहे होंगे तो उनके क्वेश्चन पेपर पे 30 सितंबर 2023 लिखा होगा और किसी छात्र के क्वेश्चन पेपर पे 31 अक्टूबर 2023 लिखा होगा। तो इसमें भी यह कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है कि जो आपका असाइनमेंट जमा करने का लास्ट डेट होगा वो 31 अक्टूबर 2023 होगा। भले ही किसी के क्वेश्चन पेपर पे 30 सितंबर लिखा हो, उसका नोटिफिकेशन एक दो दिन बाद आ जाता है कि आपका लास्ट डेट एक्सटेंड करके 31 अक्टूबर 2023 कर दिया गया है। तो आप समझ गए होंगे कि आपका असाइनमेंट कब तक जमा करना है। क्वेश्चन पेपर आ गया है, आपको इग्नू के वेबसाइट से डाउनलोड करना है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर आप अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लीजिए।
और जल्द से जल्द बना के जमा करने का प्रयास करिएगा। इसके बाद बात करते हैं एग्जाम को लेकर कि आपका Exam कब होगा, एग्जामिनेशन फार्म कब आएगा। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात है ये असाइनमेंट वाला कि आप देखेंगे कि जुलाई 2022 सेशन और जनवरी 2023 सेशन दोनों लिखा है। तो जो छात्र जुलाई 2022 सेशन में अपना असाइनमेंट किन्हीं कारणों से जमा नहीं कर पाए थे वो इसमें आप जमा कर सकते हैं। आपको बताना नहीं है कि जुलाई 2022 सेशन में हमने लिखा था, लेकिन क्वेश्चन पेपर तो एक ही है, आपको एक ही क्वेश्चन पेपर लगाना है, ठीक है। तो आप ले जाके सितंबर में जमा कर देना है। एग्जाम को लेकर देखिए आपका एग्जामिनेशन फार्म है अक्टूबर में आएगा, एक अक्टूबर को भी आ सकता है, उसके एक सप्ताह पहले भी आ सकता है, एक सप्ताह बाद भी आ सकता है। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इग्नू जो है वो अपना जो टाइम है वो अपडेट कर दिया है, यानी कि देख रहे हैं कि न्यू एडमिशन का जो प्रक्रिया है वो पंद्रह दिन पहले ही शुरुआत कर दिया। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि जो कोरोना काल की वजह से लेट का जो प्रक्रिया था सभी यूनिवर्सिटियों में, उसको अब समाप्त करने का प्रयास किया जा रहा है और जल्द से जल्द अप टू डेट यूनिवर्सिटी खुद को कर रही है। तो आपका जो एग्जामिनेशन फार्म है एक अक्टूबर को आ सकता है या उसके पहले आ सकता है, एक सप्ताह आगे पीछे हो सकता है, लेकिन अक्टूबर में आ जाएगा, ठीक। इसके बाद दिसंबर के पहले सप्ताह से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। दिसंबर मान लीजिए एक दिसंबर से या पाँच दिसंबर से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाता है, एक महीना चलता है यह प्रक्रिया, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि आपका असाइनमेंट कब जमा होगा, एग्जाम कब होगा और एग्जामिनेशन फार्म कब आएगा। इसका क्वेश्चन पेपर आ गया असाइनमेंट का। असाइनमेंट से लेकर एग्जाम से लेकर एग्जाम फॉर्म को लेकर अन्य कोई भी प्रश्न आपके मन में है तो निश्चित तौर पे आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं। आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।